छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा यानी कि cgpsc द्वारा केविएट सूचना जारी किया है। कल के डेट में आपको मैं बताया था कि देखिए चपरासी के पदों पर 80 पदों पर भर्ती होनी है। 8 जून को इसकी प्रारंभिक तिथि है। ये इसके बारे में केविएट सूचना जारी किया गया है, क्या है ये सब देखेंगे। कल के डेट में छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा एक विज्ञापन जारी किया गया था। विज्ञापन पद का नाम है भृत्य सामान्य प्रशासन विभाग के पद पर सीधी भर्ती हेतु। जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि 8/6/2022 को दिया गया है और इसकी अंतिम तिथि 2/7/2022 को है। और परीक्षा की तिथि की बात करूं तो 25/9/2022 को यानी कि 25 सितंबर 2022 को दिया गया है। इसी के बारे में एक नई अपडेट जारी किया गया है। देखिए यहाँ पर जैसे कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा एक केविएट सूचना, अभ्यर्थी द्वारा किसी भी कारण को आधार बनाते हुए आयोग के विज्ञापन चयन प्रक्रिया यानी कि कार्यवाही को निरस्त करने या स्थगित करने अथवा किसी भी प्रकार के अनुतोष को प्राप्त करने के लिए कोई भी रिट या यानी कि याचिका अथवा कार्यवाही माननीय उच्च उच्च न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत की जाती है। तो ऐसी याचिका में उपरोक्त किसी भी प्रकार के अनुतोष को प्रदान किए जाने के पूर्व ही आयोग को सुनवाई का अवसर प्रदान किए जाने हेतु आयोग की ओर से एक केविएट आवेदन की सूचना जारी कर दी गई है। यानी कि देखिए, अगर देखिए इसका जो सूचना जारी किया है इसका मतलब कहना है अगर कोई भी कारण हो तो अगर कोई इसका याचिका दायर करती है न्यायालय पर तो इसका पहले से बता दिया गया है कि केविएट सूचना में यह विज्ञापन जो निकला है चपरासी के 80 पदों पर वो निरस्त नहीं होगा। तो यह 8 जून से प्रारंभ हो रहा है, तो जाके जल्दी आवेदन कर सकते हैं। यही मैं आपको बताना चाहता था, इसीलिए मैं यह सूचना दिखाया गया है इस वीडियो पर। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।